बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, हमारी जो डिस्कशन चल रही थी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का चैप्टर नंबर नाइन, उसका बेसिक एरिया हमने कर लिया था, उसका इंटरफेस और कुछ इसकी फ़ाइल क्रिएट करने की, सेव करने की, फिर उसको एडिट वगैरह करने की, ओपन करने की ऑप्शंस और टेम्पलेट्स कैसे आपने ओपन करनी है और कैसे अपनी वर्ड की फ़ाइल को टेम्पलेट में कन्वर्ट करना है, कहाँ उसको सेव करना है, फिर बाद में अगर आपने उसमें एडिटिंग करनी है तो वो कैसे करनी है, ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस की थी। यानी ये सारी चीज़ें, सारी ऑप्शन जो हैं वो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के बैक स्टेज व्यू के अंदर ऑप्शन अवेलेबल हैं। इनको हमने डिटेल से डिस्कस किया था। स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है नेक्स्ट जो हेडिंग है that is printing a document. ये आ, इस चैप्टर की नेक्स्ट हेडिंग है। आ, बेटा ये जो हेडिंग है ये चैप्टर के एंड पे मौजूद है। हमने जो लास्ट लेक्चर में डिस्कशन किया है वो चैप्टर के स्टार्ट के अंदर हेडिंग्स मौजूद हैं। मैंने उसमें आपको पेज नंबर्स वगैरह बता दिए थे। ये जो हेडिंग है <clears throat> ये आपके चैप्टर के एंड के अंदर मौजूद है। हम पहले इसे डिस्कस करेंगे। ये भी बैक स्टेज व्यू जो है उसका पार्ट है ये printing, printing के ऑप्शन, उसको हम डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह। पेज नंबर 276 है, उसके ऊपर ये हेडिंग मौजूद है। आपने वर्ड के एक डॉक्यूमेंट को कैसे प्रिंट करना है, उसके लिए क्या क्या ऑप्शन अवेलेबल हैं बैक स्टेज व्यू में, उसे इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे। ये देखिएगा, प्रीव्यूइंग डॉक्यूमेंट्स बिफोर printing. सबसे पहले हम क्या करते हैं, डॉक्यूमेंट को एक्चुअली प्रिंट करने से पहले उसका प्रीव्यू देख लेते हैं। प्रीव्यू में आपको डॉक्यूमेंट एज it is नज़र आ रहा होता है जैसा वो प्रिंट में आएगा। और फिर प्रीव्यू के अंदर ही डिफरेंट प्रिंट सेटिंग्स हैं, प्रिंट से डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने से रेलिवेंट डिफरेंट ऑप्शंस अवेलेबल हैं जिन्हें आप एक्सरसाइज करके Printing आपने कैसे करनी है, किस स्टाइल में करनी है, वो आप सारी सेटिंग्स कर सकते हैं। इसको भी हम देखते हैं। मैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एक फ़ाइल आपके सामने ओपन कर रहा हूँ, उसके ऊपर इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे सारा कुछ। <coughs> ये आपके सामने एक फ़ाइल है, इसमें ऐसे ही मैंने एक सैम्पल सा डाटा जो है वो टाइप किया हुआ है। इसके ऊपर हमारी डिस्कशन होगी इंशाल्लाह कि इस डॉक्यूमेंट को अगर आपने प्रिंट करना है तो प्रिंट में फिर ये डॉक्यूमेंट कैसे आएगा और क्या क्या सेटिंग्स आप इसमें कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट का प्रिंट प्रीव्यू देखने के लिए जो ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है that is file tab पे हम सबसे पहले क्लिक करेंगे। फाइल टैब पे क्लिक करने से क्या होगा, आपके पास बैक स्टेज व्यू जो है वो ओपन हो जाएगा। मैं आपके सामने बैक स्टेज व्यू इसका ओपन कर रहा हूँ, देखिएगा। फाइल टैब पे क्लिक किया और उसमें ये प्रिंट की ऑप्शन आपको नज़र आ रही है लेफ़्ट साइड पे, इसमें क्लिक करेंगे। <coughs> राइट साइड पे ये जो आपको नज़र आ रहा है ये सारे के सारा डॉक्यूमेंट का प्रीव्यू है। इसमें दो सेक्शन है, एक तो ये प्रिंट की हेडिंग के नीचे कुछ ऑप्शंस लिखी हुई हैं सारी की सारी, इनको यूज़ करके आप डॉक्यूमेंट की प्रिंट सेटिंग्स चेंज कर सकते हैं। राइट साइड पे जो डॉक्यूमेंट है उसका प्रीव्यू आपको नज़र आ रही है, देखिएगा। और इसमें बॉटम साइड पे अगर आप देखें तो यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है कि आपका जो डॉक्यूमेंट है उसके चार पेजेस हैं और अभी हम फर्स्ट पेज जो है उसको व्यू कर रहे हैं। ये बॉटम पे डिटेल्स आपको यहाँ पे नज़र आ रही है, देखिएगा, पेज वन ऑफ फोर। और इसके साथ ये बटन भी अवेलेबल है, इसके ज़रिए से आप नेक्स्ट पेज को व्यू कर सकते हैं। इस पर क्लिक किया, अभी आपको जो डॉक्यूमेंट का पेज नज़र आ रहा है that is second page. और इसी तरीके से आप इस स्क्रोलिंग इन बटन्स को यूज़ करके नेक्स्ट पेजेस की तरफ मूव कर सकते हैं। ये देखिएगा, इसमें और फर्दर राइट लोअर कॉर्नर पे आएँ तो इसको देखते हैं, यहाँ पे आपके पास जूम की कुछ ऑप्शंस अवेलेबल हैं। ये देखिएगा, इसमें माइनस का बटन भी है और प्लस का बटन भी है। माइनस के बटन पे क्लिक करके आप जूम कम कर सकते हैं। इसमें क्या होगा, एक से ज़्यादा पेजेस फिर आपको प्रीव्यू में नज़र आएंगे। देखिएगा सारी पेजेस इस वक्त आपको नज़र आ रहे हैं। मैंने चूँकि जूम कम कर दिया है, चारों पेजेस एक ही वक्त में आपको यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। <coughs> जूम को ज़्यादा करने से पेजेस एक वक्त में कम होते चले जाएंगे। अभी आपको जो डॉक्यूमेंट का पेज नज़र आ रहा है वो एक ही पेज नज़र आ रहा है। मैंने हंड्रेड परसेंट पे इसकी जूमिंग को सेट कर दिया हुआ है। साथ ही ये ऑप्शन अवेलेबल है जूम टू पेज की। इस ऑप्शन के ऊपर माउस को लेके आए तो इसका डिस्क्रिप्शन साथ आ रहा है जूम टू पेज। अगर आपने एक वक्त में ज़्यादा पेजेस शो किए हुए हैं, यानी आपने परसेंटेज कम की हुई है, तो जूम टू पेज पे क्लिक करने से क्या होगा, एक पेज पूरा टॉप से बॉटम तक आपको नज़र आ जाएगा। यानी इतना जूम कर देगा वर्ड उसको कि एक पेज पूरा आपको नज़र आएगा। तो इसके ज़रिए से आप पेज का जूम कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब फर्दर देखते हैं और क्या क्या ऑप्शन अवेलेबल हैं। ये देखिएगा सारे पेजेस आ रहे हैं आपके पास। लेफ्ट साइड पे आते हैं तो लेफ्ट साइड पे लेफ्ट सेक्शन के अंदर जो हमारे पास फर्स्ट ऑप्शन है that is print. Print का बटन बना हुआ है। इस प्रिंट के ऊपर क्लिक करने से क्या होगा, डॉक्यूमेंट एज it is जैसे आपको नज़र आ रहा है ऐसे ये प्रिंट में चला जाएगा। प्रिंटर से अगर आप अटैच हैं तो ये डॉक्यूमेंट एज it is जैसा व्यू में आपको राइट साइड पे नज़र आ रहा है ऐसे ही ये प्रिंट में आ जाएगा। लेकिन इस बटन पे क्लिक करने से पहले प्रैक्टिकली क्या किया जाता है, रेलिवेंट सारी सेटिंग्स पहले की जाती हैं। नीचे जितनी सेटिंग्स आ रही हैं इसमें से जो जो रिक्वायर्ड सेटिंग्स हैं वो हम सेट करते हैं। उसके बाद आखिर में आके जब हमारी सेटिंग्स फाइनल हो जाती हैं फिर हम प्रिंट के बटन पे क्लिक करते हैं। तो उसके फर्स्ट ऑप्शन देख लेते हैं यहाँ पे क्या अवेलेबल है। नंबर ऑफ़ कॉपीज़ आप डिफाइन कर सकते हैं कि कितनी नंबर ऑफ़ कॉपीज़ आपने इस डॉक्यूमेंट की लेनी है। मिसाल के तौर पर चार पेजेस का ये डॉक्यूमेंट है, हमने इसकी दो कॉपीज़ बनानी है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, नंबर ऑफ़ कॉपीज़ को ऐसे बढ़ा देंगे, कॉपीज़ टू कर लेंगे, और कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं। यहाँ पे देखते हैं कि मैक्सिमम आप कितने नंबर्स यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एक फेक सी फिगर लिख रहा हूँ, नाइन नाइन। मैंने अभी चार दफ़ा नाइन प्रेस किया तो देखिए नीचे एक मैसेज आ गया हुआ है जो आपको क्या कह रहा है, the entry must be less than और equal to thirty two thousand seven sixty seven. यानी इस बॉक्स के अंदर मैक्सिमम जो फिगर लिख सकते हैं वो उसने आपको बता दिया यहाँ पे कि आप कितनी मेंशन कर सकते हैं, thirty two thousand seven six seven. यानी इस बॉक्स में मैक्सिमम ये फिगर्स आ सकती हैं। एक वक्त में आप इस डॉक्यूमेंट की मैक्सिमम इतनी कॉपीज़ प्रिंट कर सकते हैं। ऑब्वियसली इसकी ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन एक लिमिट बहरहाल वर्ड ने सेट की हुई है इस बॉक्स के अंदर लिखने के लिए। ये भी आपको इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए। बाज़ को क्वेश्चन में ऐसी लिमिटेशन पूछ लेते हैं कि फ़लाँ बॉक्स में या फ़लाँ एरिया के अंदर जाके आप मैक्सिमम नंबर कितना मेंशन कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने टू टाइप कर दिया।
नीचे आते हैं, यहाँ पे प्रिंटर आप सेलेक्ट करेंगे। अगर आपका सिस्टम, आपका कंप्यूटर एक से ज़्यादा प्रिंटर्स के साथ कनेक्टेड है, नेटवर्किंग के थ्रू ये हो जाता है, तो आप वो सारे के सारे प्रिंटर्स उनकी लिस्ट यहाँ पे आपको नज़र आ रही होगी इस ड्रॉप डाउन मेन्यू के अंदर। <coughs> ये देखिएगा यहाँ पे अभी फ़िलहाल क्योंकि मेरे सिस्टम में कोई प्रिंटर नहीं है, लेकिन यहाँ पे कुछ उसने अपने डिफ़ॉल्ट नेम दिए हुए हैं। ये देखिएगा यहाँ पे सारे प्रिंटर्स की लिस्ट आ रही होगी। जिस प्रिंटर पे आप प्रिंट भेजना चाह रहे हैं उसका आप यहाँ से नाम सेलेक्ट कर लेंगे। और ये देखिएगा यहाँ पे नीचे लिखा हुआ रेडी, रेडी लिखा हुआ नज़र आ रहा है। तो इसमें जितने प्रिंटर्स एक्टिव होंगे, ऑन होंगे और आप उससे कनेक्टेड भी हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है नेटवर्किंग के अंदर, उनके नीचे यहाँ पे रेडी लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा उस प्रिंटर का स्टेटस। अगर कोई प्रिंटर अवेलेबल यानी आप उससे कनेक्टेड हैं लेकिन फ़िलहाल वो ऑफ पड़ा हुआ है, बंद पड़ा हुआ है, आप उससे कनेक्टेड तो हैं लेकिन अभी वो ऑफ है या उसमें कोई और प्रॉब्लम है जिसकी वजह से प्रिंट वो नहीं कर सकता, तो यहाँ पे रेडी की बजाय ऑफलाइन वगैरह लिखा हुआ आ रहा होगा। तो यहाँ से आपको स्टेटस पता चलेगा प्रिंटर का कि अभी वो एक्टिव है या नहीं है। आपको यानी मिसाल के तौर पर आप फर्स्ट फ्लोर के ऊपर बैठे हुए हैं अपने ऑफिस के अंदर और आप सेकंड फ्लोर पे भी एक सिस्टम, एक प्रिंटर है उससे भी कनेक्टेड है नेटवर्क, नेटवर्क के थ्रू, और बेसमेंट में भी एक सिस्टम पड़ा, एक प्रिंटर पड़ा हुआ है उससे भी आप कनेक्टेड हैं, तो उन दोनों प्रिंटर्स के नाम यहाँ पे आ रहे होंगे। आपने बेसमेंट वाला एक प्रिंटर है उस पर आपने प्रिंट भेजना है, बेसमेंट का जो प्रिंटर है वो किसी और डिपार्टमेंट में है, तो आपने ये फाइल प्रिंट करके उन्हीं को देनी है, आप उन्हीं के प्रिंटर पे भे, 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 भेज सकते हैं ऐसे। तो यहाँ पे प्रिंटर का नाम भी आ रहा होगा और उसका स्टेटस भी लिखा आ रहा होगा कि वो इस वक्त रेडी है या नहीं है। अगर वो रेडी है तो रेडी लिखा हुआ आ रहा होगा, अदरवाइज़ ऑफलाइन वगैरह यहाँ पे लिखा आ रहा होगा। उससे आपको फ़ौरन पता चल जाएगा कि प्रिंटर इस वक्त एक्टिव नहीं है। आप कॉल करके उन्हें बता सकते हैं भी अपना प्रिंटर ऑन कर दें। तो ये यहाँ से आप प्रिंटर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद नीचे आते हैं तो सेटिंग्स के अंदर देखिएगा, यहाँ पे कुछ ऑप्शन है ड्रॉप डाउन के अंदर। First option is print all pages. ये first option by default selected है, द होल थिंग, यानी आपके जितने भी डॉक्यूमेंट के अंदर पेजेस हैं वन से लेके फोर तक है हमारे पास, वो सारी प्रिंट में आ जाएंगे। इसके अलावा आप फर्दर भी कुछ स्पेसिफिकेशन भी कर सकते हैं या स्पेसिफाई कर सकते हैं। सेकंड ऑप्शन है प्रिंट सिलेक्शन, फिलहाल ये इनएक्टिव नज़र आ रही है। <coughs> उसकी वजह क्या है कि अभी हमने डॉक्यूमेंट में कोई टेक्स्ट वगैरह भी सिलेक्ट नहीं की। जब हम बैकएंड पे जाके नॉर्मल जो इसका व्यू होता है उसमें जाके कुछ टेक्स्ट, कुछ पैराग्राफ सेलेक्ट कर लेंगे, फिर ये ऑप्शन एक्टिव हो जाएगी। <clears throat> और फिर क्या होगा, इस ऑप्शन को सिलेक्ट करने से सिलेक्टेड जो पैराग्राफ्स हैं सिर्फ वो प्रिंट के अंदर आएंगे। <clears throat> इसको मैं परफॉर्म कर देता हूँ आपके सामने। इस प्रिंट प्रीव्यू वाली ऑप्शन से, इस व्यू से वापस नॉर्मल व्यू में आने के लिए आप ये जो बैक का बटन है इस पर भी क्लिक कर सकते हैं, एरो का बटन, और एस्केप भी प्रेस कर सकते हैं। मैंने एस्केप प्रेस किया, नॉर्मल व्यू में आ गया। पैरा वन और पैरा नंबर टू ये मैंने सेलेक्ट किया यूँ। उसके बाद अगेन फाइल टैब और उसमें प्रिंट की ऑप्शन, और देखिएगा अब इस ऑप्शन में आपके पास जो आ रही थी प्रिंट सिलेक्शन वाली ऑप्शन, उसको देख लेते हैं हम।
प्रिंट सिलेक्शन इस वक्त एक्टिव है। इस पर क्लिक करने से क्या होगा, जस्ट व्हाट यू सिलेक्टेड वो प्रिंट होगा जो आपने सेलेक्ट किया हुआ है। इस पर क्लिक करते हैं तो अब हमने स्पेसिफाई कर दिया, वर्ड को बता दिया कि हमने बैकएंड पे जो सिलेक्ट किया हुआ एरिया है सिर्फ उसे प्रिंट करना है। ऑल्दो कि प्रीव्यू में आपको सारा डॉक्यूमेंट ही नज़र आ रहा है, यहाँ पे आपको ऐसे ही नज़र आता रहेगा, लेकिन जब आप प्रिंट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे तो जब प्रिंट होगा आपका डॉक्यूमेंट उस पर सिर्फ दो पैराग्राफ्स ही होंगे। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं। Next option print current page. Print current page से क्या होगा, जिस पेज के ऊपर आपका कर्सर ब्लिंक कर रहा है वो आपका करंट पेज कहलाता है और वही आपको यहाँ पे व्यू में नज़र आएगा जब आप इस ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। प्रिंट करंट पेज, इस पर क्लिक किया तो यहाँ पे आप देखिएगा राइट साइड पे आपका सिर्फ करंट पेज जो है जिस पे आपका कर्सर ब्लिंक कर रहा है, बैक एंड पे आपने जिस पेज के ऊपर क्लिक किया हुआ है और क्लिक करने के बाद वापस आके आपने यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू देखा तो वो आपका जो पेज है वो प्रिंट होगा इस ऑप्शन को यूज़ करने से। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन को देखते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन कस्टम प्रिंट है। इसमें आप स्पेसिफाई कर सकते हैं, अगर आपके डॉक्यूमेंट में ज़्यादा पेजेस हैं आप स्पेसिफाई कर सकते हैं इस ऑप्शन को यूज़ करके कि आप कहाँ से कहाँ तक के पेजेस प्रिंट करना चाह रहे हैं। इसमें मैं क्लिक करता हूँ, ये नीचे एक बॉक्स आपके सामने आ गया, इसमें लिखा हुआ है पेजेस, आप स्पेसिफाई करें। मिसाल के तौर पर पेज नंबर आपका डॉक्यूमेंट जो है वो एज्यूम कर लेते हैं फिफ्टी पेजेस का है, तो आप पेज नंबर ट्वेंटी से लेकर थर्टी तक और उसके बाद फिर थर्टी फाइव से लेकर फोर्टी तक प्रिंट करना चाह रहे हैं, तो उसे कैसे मेंशन करेंगे। ऑल्दो कि ये बात यहाँ पे ये जो आई सा बना हुआ है इन्फॉर्मेशन का बटन, इसके ऊपर माउस को लाने से आपके सामने डिटेल्स आ जाएंगी। देखिएगा टाइप पेज नंबर्स एंड और page ranges separated by commas counting. ये नीचे एग्जाम्पल में लास्ट जो सेकंड लाइन है <coughs> सेकंड लास्ट लाइन, उसमें लिखा हुआ है कि आपने फॉर एग्जांपल टाइप वन कॉमा थ्री, इसका मतलब है पेज वन और उसके साथ फिर पेज थ्री, फिर आगे five dash twelve, five dash twelve का मतलब पाँच से लेकर पंद्रह तक आपने पेजेस प्रिंट करने हैं। तो यहाँ पे हम मेंशन करते हैं, देखिएगा पेज नंबर ट्वेंटी से लेके थर्टी तक कॉमा और फिर उसके बाद पेज नंबर थर्टी फाइव से लेके फोर्टी तक। इस तरीके से आप रेंजेस भी स्पेसिफाई कर सकते हैं और इंडिविजुअल पेजेस भी। आपने मिसाल के तौर पर पेज नंबर फाइव, टेन, ट्वेल्व, फिफ्टीन ये पेजेस प्रिंट करने हैं तो कॉमे से सेपरेट करके आप ये कर सकते हैं और रेंज बताने के लिए दरमियान में डैश यूज़ कर लेंगे। तो ये इस तरीके से आप स्पेसिफाई कर सकते हैं। फर्दर ऑप्शन सेकंड कस्टम जो प्रिंट है, उसके बाद नेक्स्ट जो ऑप्शन है that is list of markup. ये जो ऑप्शन है लिस्ट ऑफ मार्कअप, ये आपके बुक के अंदर इसको डिस्कस किया गया है कि आप मार्कअप वगैरह जो है उसको भी प्रिंट कर सकते हैं। अब इसको ज़रा अंडरस्टैंड कर लेते हैं कि ये मार्कअप वाली ऑप्शन क्या है, सॉरी ये नीचे आते हैं, यहाँ पे ये डॉक्यूमेंट इन्फो के नीचे जो कुछ लिखा हुआ है ये आपके सिलेबस में डिस्कस नहीं हुआ हुआ, आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है। नीचे आते हैं, यहाँ पे इस ड्रॉप डाउन एरो के बिल्कुल बॉटम पे ये तीन ऑप्शन हैं। इसमें पहली ऑप्शन है प्रिंट मार्कअप। ये ऑप्शन है जो आपके सिलेबस में थोड़ा सा इसका रेफरेंस दिया गया है, जहाँ पे ये टॉपिक डिस्कस किया गया वहाँ पे टिक लगा हुआ साथ प्रिंट मार्कअप। ये असल में डॉक्यूमेंट के अंदर आप कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगा सकते हैं कि कोई भी बंदा इस मेरे डॉक्यूमेंट को एडिट ना कर सके। अगर वो एडिट करें तो उसकी एडिटिंग वगैरह सारी की सारी रिकॉर्ड हो रही हो मेरे डॉक्यूमेंट के अंदर। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, ट्रैक चेंजेस की एक ऑप्शन है उसको एनेबल कर सकते हैं। ये आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है। सिर्फ प्रिंट के हवाले से एक छोटी सी बात इसके मुतालिक डिस्कस की हुई है। मैं आपको बुक में लेके जाता हूँ, वहाँ देखते हैं ये बात कहाँ पे लिखी हुई है, फिर इस ऑप्शन को हम दोबारा इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। बुक की तरफ आते हैं, इसमें देखिएगा तो बॉटम पे आते हैं Printing डॉक्यूमेंट्स, और यहाँ पे पेज नंबर 278, हेडिंग नंबर 7.3, प्रिंट ट्रैक्ड चेंजेस। ट्रैक्ड चेंजेस जो हैं उसे आप प्रिंट कर सकते हैं। अभी ट्रैक चेंजेस क्या होती हैं, यहाँ पे डिटेल्स लिखी हुई हैं इसके मुतालिक। After editing the document with track changes enabled you can, इसको ज़रा अंडरलाइन कर लीजिएगा अपने पास बुक में, ट्रैक चेंजेस एनेबल्ड। इसको अंडरलाइन भी कर लें और साथ ही भी लिख लें, ये आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है। सिर्फ थोड़ा सा मैं आपको आइडिया दूंगा जितना यहाँ पे डिस्कस किया गया। <coughs> अगर आपने डॉक्यूमेंट में ट्रैक चेंजेस को एनेबल किया हुआ है, you can select between printing with the tracking marks either visible or hidden. ये एक ऑप्शन है ट्रैक चेंजेस की, ये अपने डॉक्यूमेंट में आप इसको एनेबल कर दें तो उसके बाद आ, कोई भी यूज़र आके आपके डॉक्यूमेंट में एडिटिंग अगर करेगा तो उसकी सारी एडिटिंग हाईलाइट हो रही होंगी। मिसाल के तौर पर उसने किसी वर्ड को डिलीट किया, रिमूव कर दिया, तो वर्ड जो है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड साथ साथ रिकॉर्ड कर रहा होगा कि यहाँ से ये वर्ड लिखा हुआ था, ये डिलीट कर दिया गया, और यहाँ पे इस वर्ड को, इस टेक्स्ट को, इस पैराग्राफ को बोल्ड कर दिया गया है और इसमें ये एडिटिंग की गई है, ये फॉर्मेटिंग की गई है, वो सारी की सारी डिटेल्स साथ साथ रिकॉर्ड करता रहेगा। और फिर उसके बाद अगर वो सारी की सारी जो रिकॉर्डिंग्स उसने की हैं, अगर आप डॉक्यूमेंट के अंदर उसको प्रिंट में भी लाना चाह रहे हैं कि डॉक्यूमेंट का टेक्स्ट भी आ रहा हो और साथ ही भी लिखा आ रहा हो कि यहाँ यहाँ पे ये ये अमेंडमेंट्स हुई हैं, तो आप फिर उस ऑप्शन को, वो जो प्रिंट मार्कअप वाली ऑप्शन है उसे आप टिक रहने देंगे। तो साथ अगर कोई एडिटिंग्स वगैरह ऐसी हुई हुई हैं, किसी यूज़र ने की हुई हैं, तो वो साथ हाईलाइट होके आ जाएंगी। लेकिन ये उस वक्त होगा जब आपने ट्रैक चेंजेस को एनेबल किया होगा। लेकिन एनेबल कैसे करना है आ, ये आपके सिलेबस में नहीं है। इसका प्रीव्यू बुक में दिया हुआ है, देखते हैं इसको। To show or hide the tracking marks for printing, जो ट्रैकिंग मार्क्स आ रहे हैं, ट्रैकिंग मार्क्स का मतलब वो जो हाईलाइटिंग हुई हुई है कि कहाँ कहाँ पे यूज़र ने क्या क्या अमेंडमेंट्स किए हैं, वो सारी हाईलाइटिंग हुई होगी, उसका एक इमेज आपको यहाँ बुक में दिया गया। जब आप यहाँ पे आएंगे तो देखिएगा आपने प्रिंट मार्कअप वाली ऑप्शन को टिक किया हुआ है और उसके बाद राइट साइड पर अगर आप देखें तो ये आपके पास पेज का जो ओरिजिनल पेज है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, वो आ रहा है और राइट साइड पे थोड़ा सा आपके पास शेडेड एरिया है और उसमें रेड कलर के बॉक्सेस सेल से बने हुए हैं वो आ रहे हैं। इन सेल्स के अंदर लिखा हुआ है कि आपके डॉक्यूमेंट के अंदर किस प्लेस पे क्या एडिटिंग हुई है, वो राइट साइड पे लिखा हुआ आ रहा है यहाँ पे। ये क्यों आ रहा है? क्योंकि हमने प्रिंट मार्कअप वाली ऑप्शन को टिक किया हुआ है, इसलिए जो भी एडिटिंग्स हुई हैं वो यहाँ पे मेंशन हो रही हैं और प्रिंट में भी ऐसे ही आएंगी। ये देखिएगा, ये देखिएगा सेम डॉक्यूमेंट नीचे आपको शो करवाया हुआ है, but track changes are hidden as print markup has been deselected. Print markup वाली ऑप्शन को डीसेलेक्ट कर देंगे, फिर आपका डॉक्यूमेंट नॉर्मल वे में प्रिंट होगा, साथ वो एडिटिंग वगैरह जो आ रही हैं <clears throat> उस, उसकी Printing नहीं होगी। ये देखें print markup is no longer selected, print markup वाली ऑप्शन को आप यहाँ से अनटिक कर दें तो फिर आपके पास ये यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट है वो नॉर्मल वे में आ जाएगा। वापस आते हैं हम डॉक्यूमेंट के अंदर, फर्दर देखते हैं कि इस मेन्यू के अंदर और क्या क्या चीज़ें ऑप्शन अवेलेबल हैं जो आपके सिलेबस में, सिलेबस का पार्ट है और डिस्कस हुई हुई हैं। ओनली प्रिंट ओड पेजेस, यहाँ पे जो बॉटम पे ऑप्शन आ रही हैं इसको मैं फर्दर डिस्कस करूँ, ये देखिएगा ओनली प्रिंट ओड पेजेस, इस ऑप्शन पे टिक करने से क्या होगा, डॉक्यूमेंट के जो ओड पेजेस हैं, ओड पेजेस क्या होते हैं वन थ्री फाइव ऑनवर्ड, वो सिर्फ प्रिंट में आएंगे। और ओनली प्रिंट इवन पेजेस, इस पर क्लिक करने से क्या होगा कि टू फोर सिक्स ऑनवर्ड ये जो ओड पेजेस हैं वो सिर्फ प्रिंट होके आएंगे प्रिंटर के ऊपर। तो ये ऑप्शन भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से। ये सारी ऑप्शन कहाँ पे अवेलेबल हैं, ये सेटिंग्स के नीचे जो ड्रॉप डाउन है यहाँ पे। उसके बाद फर्दर नीचे आते हैं, print one sided. Print one sided क्या है कि आपने अपने प्रिंटर के अंदर जो शीट्स इंसर्ट की हुई हैं उसके एक साइड पे ही डॉक्यूमेंट आपका प्रिंट होगा, एक साइड पे एक पेज प्रिंट हो जाएगा और वो शीट बाहर आ जाएगी। फिर दूसरी जो शीट पड़ी हुई है उसकी भी फ्रंट साइड के ऊपर दूसरा पेज प्रिंट हो जाएगा और वो शीट भी प्रिंटर से बाहर आ जाएगी। नॉर्मली ऐसा ही प्रिंट होता है क्योंकि प्रिंट वन साइडेड वाली ऑप्शन सिलेक्टेड होती है। इसमें नीचे देखें इसकी डिस्क्रिप्शन लिखी हुई है, only print, print on the one side of the page. उसके बाद नेक्स्ट है manually print on both sides. Manually print on both sides, आपने अगर फ़र्ज़ करें अपना जो शीट है जो कि आपके प्रिंटर में इंसर्टेड है उसकी दोनों साइड्स पे आप Printing करना चाह रहे हो, फ्रंट साइड पे भी बैक साइड पे भी, तो फिर आप ये वाली ऑप्शन यूज़ कर लेंगे manually print on both sides. इस ऑप्शन पे इस ऑप्शन को सिलेक्ट करने से क्या होगा, जब इसको सिलेक्ट कर लेंगे तो क्या होगा, reload paper when prompted to print the second side. आप क्या करेंगे, पेपर को रीलोड करेंगे। प्रिंट जो पेज है आपका उसके ऊपर एक जो शीट है उसके ऊपर एक पेज प्रिंट होकर वो बाहर आ जाएगा प्रिंटर से। फिर आप क्या करेंगे, उसी को रिवर्स करके प्रिंटर के अंदर दोबारा इंसर्ट कर देंगे। आपको यहाँ पे वर्ड पे वो एक मैसेज भी देगा कि आप पेज को दोबारा इंसर्ट करें इस ऑप्शन को सिलेक्ट करने से। फिर आप उसको रिवर्स करके दोबारा इंसर्ट करेंगे तो उसकी बैक साइड पे भी Printing हो जाएगी। ये मैनुअल आपको काम करना पड़ेगा इस ऑप्शन को यूज़ करके। इसके अलावा नेक्स्ट है कोलेटेड और अनकोलेटेड। ये ऑप्शंस माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में भी है, यहाँ पे भी हैं। इसको देखते हैं। इन ऑप्शंस का ताल्लुक बेटा नंबर ऑफ कॉपीज़ के साथ है। ये ऑप्शंस उस वक्त रेलिवेंट होती हैं या इनका डिफरेंस उस वक्त ज़्यादा क्लियर होता है जब आपने एक से ज़्यादा कॉपीज़ बनानी हो डॉक्यूमेंट। ये देखिएगा ऊपर नंबर ऑफ कॉपीज़ हमने दो की हुई हैं। अब ये दोनों ऑप्शंस रेलिवेंट हैं। आप Printing का ऑर्डर क्या करना चाह रहे हैं, कोलेटेड Printing क्या होगा, आपने बताया कि नंबर ऑफ कॉपीज़ हमने दो रखनी है और पेजेस हमारे इस डॉक्यूमेंट के हैं चार, और कोलेटेड वाली ऑप्शन को यहाँ से हमने कर लिया सिलेक्ट। अब क्या सिलेक्ट करने के बाद जैसे ही हम प्रिंट करेंगे तो पेज नंबर वन टू थ्री फोर ये प्रिंट होकर बाहर आ जाएंगे। उसके बाद वर्ड प्रिंटर क्या करेगा, दोबारा से इस डॉक्यूमेंट की Printing स्टार्ट करेगा वन से लेके फोर तक पेजेस की। तो वन से लेके फोर तक पेजेस पहले प्रिंट हो गए, उसके बाद वन से फोर तक दोबारा प्रिंट हो जाएंगे। ये दो सेट बन जाएंगे इसी एक डॉक्यूमेंट के। ये है कोलेटेड Printing जिसमें page wise number of copies बनती हैं। उसके बाद अनकोलेटेड में क्या होगा, अनकोलेटेड Printing में क्या होता है, page wise number of copies बनाता है। कोलेटेड में क्या होता है, कोलेटेड Printing में होता है डॉक्यूमेंट वाइज आपकी नंबर ऑफ कॉपीज़ बनाता है, यानी पूरे डॉक्यूमेंट की एक कॉपी उसने प्रिंट कर दी, फिर पूरे डॉक्यूमेंट की दोबारा कॉपी प्रिंट करेगा। लेकिन अनकोलेटेड में क्या होता है कि ये पहले फर्स्ट पेज की दो कॉपीज़ बनाएगा, दो कॉपीज़ प्रिंट कर देगा प्रिंटर, फिर उसके बाद सेकंड पेज की दो कॉपीज़ प्रिंट करके बाहर निकाल देगा। इस तरीके से थर्ड पेज की और onward page wise number of copies बनती चली जाएंगी। इन ऑप्शन के साथ आप लिख भी सकते हैं ताकि आपको याद रहे। कोलेटेड के साथ लिख लें कि document wise number of copies print होंगी, document wise number of copies. और अनकोलेटेड के साथ आप लिख लें page wise number of copies print होंगी। और अगर आपने ऊपर नंबर ऑफ कॉपीज़ वन ही रखा हुआ है तो फिर कोलेटेड अनकोलेटेड में से दोनों में से कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट करके Printing करेंगे तो उससे कोई फ़र्क आपको नज़र नहीं आएगा। प्रैक्टिकल पॉइंट इसमें आपको बता रहा हूँ। तो नंबर ऑफ कॉपीज़ के साथ ये चीज़ें एसोसिएटेड हैं। यहाँ से आप पेज सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिएगा पेज साइज़, आप जो प्रिंटर के अंदर आपने पेज लगाया हुआ है वो किस साइज़ का है, उसमें डिफरेंट साइज़ आमतौर पे होते हैं मार्केट में अवेलेबल। तो ये देखिएगा डिफरेंट साइज़ है यहाँ पे, लेटर भी है और ऑनवर्ड डिफरेंट साइज़ यहाँ पे लिखे हुए हैं, ए फोर साइज़ भी है। आमतौर पे मार्केट से जो आपको शीट्स मिलती हैं वो ए फोर साइज़ की होती हैं, ऑफिस में यही ए फोर साइज़ आमतौर पे ये चलते हैं। उसकी मेजरमेंट भी देखें नीचे लिखी हुई है कि उसकी जो विड्थ है eight point two seven inches होती है और eleven point six nine inches उसकी हाइट होती है। यहाँ से अगर हम पेज चेंज करें, ये लीगल साइज़ का एक पेज है, ये पेज थोड़ा लेंथ ही होता है।
इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो राइट साइड पे जो आपको प्रीव्यू शो करेगा वर्ड, वो अब लीगल साइज पेपर के हिसाब से शो करेगा कि लीगल साइज़ के पेपर के ऊपर आप इन, इस डाटा को प्रिंट करें तो अब ये कितने पेजेस पे आएगा और कितना डाटा फर्स्ट पेज पे आएगा, कितना डाटा सेकंड पेज पे आएगा, उस हिसाब से आपको ये शो कर देगा। मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ, ये देखिएगा राइट साइड पे प्रीव्यू देखते हैं। अब आपको जो नंबर ऑफ पेजेस शो हो रहे हैं, मैं इसका जूम कम कर रहा हूँ, ये देखिएगा अब आपका डाटा तीन पेजेस पे शो हो रहा है। पहले ए फोर हमने सेलेक्ट किया हुआ था तो चार पेजेस पे डाटा आ रहा था, अब हमने लीगल साइज सेलेक्ट किया तो तीन पेजेस पे सारा डाटा कंप्लीट हो जाएगा, फिर भी आपका हाफ पेज बच जाएगा। ये देखें राइट साइड पे, क्योंकि लीगल साइज मैंने जैसे आपको बताया उसकी हाइट ज़्यादा होती है। बॉटम पे भी यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है कि पेज वन ऑफ थ्री यानी टोटल तीन पेजेस हैं इस डॉक्यूमेंट के। मैं यहाँ से आके पेज का साइज़ दोबारा से चेंज करता हूँ ए फोर। यहाँ बेटा एक बात ये याद रखें कि आपको अगर किसी पेपर का साइज़ पूछ ले क्वेश्चन में कि अगर मिसाल के तौर पर ए फोर साइज़ पे आप Printing करना चाह रहे हैं तो ए फोर साइज़ की जो डायमेंशंस हैं, विड्थ और हाइट, वो कितनी होती हैं, तो आप यहाँ से आके देख सकते हैं इस लिस्ट के अंदर से। इसमें आपको कोई मेमोराइज़ करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद फर्दर पेज साइज़, उससे ऊपर एक ऑप्शन ये वाली पेज ओरिएंटेशन, पेज की जो ओरिएंटेशन है वो आप कैसे रखना चाह रहे हैं, डाटा को आप किस अंदाज में प्रिंट करना चाह रहे हैं। एक Printing तो आपकी ये है कि आप डाटा को यूं प्रिंट करें जैसे आमतौर पे बुक या नोट्स वगैरह प्रिंट करते हैं, ये पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन होती है। और अगर आप यूं Printing करना चाह रहे हैं, पेज यूं आ जाए और डाटा आपका यूं चल रहा हो, तो इसको हम क्या कहते हैं, लैंडस्केप ओरिएंटेशन। इसमें आप विड्थ जो है ना वो बढ़ा देते हैं डॉक्यूमेंट की। तो ये पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन और लैंडस्केप ओरिएंटेशन, ये दोनों ऑप्शन में से कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन है, लैंडस्केप करके देखते हैं, क्लिक किया। अब राइट साइड पे आपको जो डॉक्यूमेंट का व्यू नज़र आ रहा है that is landscape orientation of the document. इसमें मैं इसको डाउनवर्ड मूव करता हूँ, ये देखिएगा स्क्रॉल बार से, तो ये देखिएगा आपका डाटा चार पेजेस पे एडजस्ट हो रहा है, क्योंकि पेज की जो हाइट है कम हो गई है, वेट ज़्यादा हो गई हुई है। अब एक लाइन में ज़ाहिर बात है ज़्यादा डाटा आएगा, तो चार पेजेस पे ये इसकी सेटिंग आ रही है। नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ आते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है कस्टम मार्जिन्स। इसमें ये मार्जिन सेट करने की ऑप्शन है। इस ऑप्शन के ज़रिए से आप क्या कर सकते हैं, पेज के टॉप बॉटम लेफ्ट राइट वाले जो बॉर्डर्स हैं वो आप सेट कर सकते हैं। देखिएगा यहाँ इस लिस्ट के अंदर पहली ऑप्शन है नॉर्मल, इस पर क्लिक करने से क्या होगा, top bottom left right one one inch का मार्जिन वर्ड अप्लाई कर देगा। नैरो में पॉइंट फाइव इंच चारों तरफ, मॉडरेट के अंदर टॉप बॉटम में वन इंच और लेफ्ट राइट में पॉइंट सेवन फाइव इंचेस। इस तरीके से वाइड और मिरर्ड और ऑनवर्ड ये डिफरेंट ऑप्शन अवेलेबल हैं। कस्टम मार्जिन की ऑप्शन में आके आप क्या कर सकते हैं, अपनी खुद सेटिंग कर सकते हैं। इस पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने एक विंडो ओपन होगी।
ये कस्टम मार्जिन वाली ऑप्शन पे क्लिक किया मैंने, बॉटम पे जो आ रही थी, दोबारा देखिएगा। यहाँ पे ये कस्टम मार्जिन वाली ऑप्शन सिलेक्टेड नज़र आ रही है, दिस वन। उसकी वजह क्या है कि इस डॉक्यूमेंट के ऊपर कस्टम मार्जिन अप्लाइड हैं, यानी ऊपर लिस्ट में जो मार्जिन आ रहे हैं उनमें से कोई भी अप्लाइड नहीं है। मैंने चूंकि इसकी सेटिंग पहले से की थी इसलिए कस्टम मार्जिन वाली ऑप्शन ये वाली सिलेक्टेड थी। कस्टम मार्जिन चेंज करने के लिए यानी टॉप बॉटम लेफ्ट राइट से आपने अपने स्पेसिफाई करने हैं मार्जिन, तो आप कस्टम मार्जिन वाली ऑप्शन में आएंगे। इस पर क्लिक किया, हमारे सामने एक विंडो आ गई है पेज सेटअप की। इसमें आप देखिएगा टॉप बॉटम लेफ्ट राइट, ये आप मार्जिन सेट कर सकते हैं और इसमें और ऑप्शन भी हैं। मार्जिन्स की डिटेल्स जो है ना वो नेक्स्ट टॉपिक में हम करेंगे। ये अलग टॉपिक है आपके इसी चैप्टर के अंदर, इसको इंशाल्लाह हम डिटेल में डिस्कस कर लेंगे। नेक्स्ट एक और यूज़फुल ऑप्शन है, बॉटम पे अगर आप आएँ तो यहाँ पे लास्ट जो ऑप्शन आपको नज़र आ रही है that is one page per sheet. इस ड्रॉप डाउन के अंदर ये भी आप कर सकते हैं वर्ड के अंदर कि अगर आपने अपने डॉक्यूमेंट के एक से ज़्यादा पेजेस एक ही शीट पे प्रिंट करने हैं, मिसाल के तौर पर दो पेजेस आप चाहते हैं एक ही शीट पे प्रिंट होके आ जाएं तो वो यहाँ से आप सेट कर सकते हैं। इसमें देखते हैं क्या क्या ऑप्शन अवेलेबल हैं। क्लिक किया, वन पेज पर शीट, उसके बाद टू पेजेस, फोर, सिक्स, एट, सिक्सटीन। एक बात ये याद रखिएगा कि इस लिस्ट में जो आपके पास पेजेस पर शीट आ रहे हैं सिर्फ आप यही सिलेक्ट कर सकते हैं, इसके अलावा और नहीं सिलेक्ट कर सकते। अगर आपको क्वेश्चन आ जाए कि बताएं आ, हम कितने पेजेस पर शीट प्रिंट कर सकते हैं वर्ड के अंदर, तो उसमें डिफरेंट ऑप्शन होंगी। मिसाल के तौर पर आपसे कहता है वन, वन भी इसमें ऑप्शन है और इसके अलावा फाइव भी है, सेवन भी है, टेन भी है, तो ऑब्वियसली वन कर सकते हैं, फाइव सेवन वगैरह इस लिस्ट में नहीं है। तो जो इस लिस्ट में है वही आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ से मैं करता हूँ टू पेजेस पर शीट, इस पर क्लिक किया तो अब प्रीव्यू में तो आपको शायद ये नज़र नहीं आएगा, लेकिन प्रिंट जब आप करेंगे तो प्रिंट के अंदर आपको ये नज़र आ जाएगा कि एक पेज पे उसने दो पेजेस जो हैं वो प्रिंट कर दिए हैं। कुछ ऑप्शंस ऐसी हैं जैसे जो प्रिंट प्रीव्यू में उनका इफेक्ट नज़र नहीं आता, लेकिन प्रिंट करते हैं तो नज़र आता है। जैसे प्रिंट सिलेक्शन है, वो भी आप प्रिंट करेंगे फिर आपको उसका इफेक्ट नज़र आएगा प्रिंटेड डॉक्यूमेंट में। तो बेटा ये हमारी प्रिंट ऑप्शंस हैं जो हमने यहाँ पे डिस्कस की। ये सारी की सारी जो प्रिंट ऑप्शंस हैं ये इसको देख लेते हैं कि ये किस टैब में अवेलेबल हैं। ये बैकएंड पे जाके हम नॉर्मल व्यू के अंदर वर्ड के अंदर देखते हैं कि ये किस टैब में अवेलेबल है, ताकि आपको इसकी लोकेशन भी पता चल जाए कि और कहाँ कहाँ ये अवेलेबल है। ये लेआउट का टैब, होम टैब के राइट साइड पे लेआउट का टैब है। इसमें देखिएगा ये पेज सेटअप के नाम से ग्रुप है।
और उसमें फर्स्ट ऑप्शन मार्जिन की है। इस मेन्यू के अंदर वही ऑप्शन हैं जो प्रिंट, अ, प्रीव्यू में जाके हमने देखी थी। देखिए सारी वही ऑप्शन हैं और ये कस्टम मार्जिन की लास्ट पे ऑप्शन अवेलेबल है। उसके बाद नेक्स्ट ओरिएंटेशन है, हमने वहाँ जाके चूँकि लैंडस्केप ओरिएंटेशन कर दी थी इसलिए सेकंड ऑप्शन सिलेक्टेड है। पोर्ट्रेट करने से अगेन ये पोर्ट्रेट, अ, वे में आ जाएगी। साइज़ भी आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, वही मेन्यू है जो वहाँ पे अवेलेबल था। ये फर्दर जो ऑप्शन हैं ये नई ऑप्शन हैं, इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे क्योंकि ये आपके चैप्टर के, अ, आगे जाके डिस्कस हुई हुई हैं। तो बेटा ये तीन ऑप्शन तो वही हैं, अ, जो प्रिंट सेटिंग्स में भी अवेलेबल हैं, यहाँ से भी आप ये सेटिंग्स कर सकते हैं। तो ये हमारी डिस्कशन है, अ, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर प्रिंट की ऑप्शन से रेलिवेंट। अब इसे बुक से भी देख लेते हैं। ये आपको सारी डिटेल्स यहाँ पे बताई हुई हैं कि आपने, अ, ट्रैक चेंजेस वगैरह को कैसे प्रिंट करना है और फर्दर ऊपर जो है ये सारी ऑप्शन के मुतालिक आपको यहाँ पे इस पेज पे डिस्कस करके बताया हुआ है। इमेज बना हुआ है और हर ऑप्शन के स-, को उसने, अ, एक, अ, सात बॉक्स के अंदर एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। किसी की एक्सप्लेनेशन जो है वो, अ, काफ़ी है और कई, अ, कुछ ऑप्शन ऐसी हैं जिसमें जैसे उसने नाम लिखा हुआ है, जैसे ये प्रिंट वगैरह है। तो इसको हमने डिटेल से डिस्कस कर लिया कि हर ऑप्शन का ऑब्जेक्टिव क्या है। अब नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक बेटा हमारा जो है, अ, वो पेज नंबर 242 के ऊपर है, उसको हम आके देखते हैं। पेज नंबर 242। लास्ट टाइम हमने जो डिस्कस किया था लास्ट लेक्चर के अंदर, <clears throat> वो हमारी डिस्कशन जो है पेज नंबर 241 तक की थी। उसके बाद आज हमने अभी तक जो डिस्कस किया वो प्रिंट सेटिंग्स हैं जो लास्ट के अंदर हैं। अब हम दोबारा कंटिन्यूटी के अंदर आते हैं। पेज 241 के बाद नेक्स्ट पेज 242 है, उसमें ये हेडिंग नंबर 2.6 है, adding and deleting pages, cover pages and themes. <clears throat> आप अपने डॉक्यूमेंट के अंदर किसी स्पेसिफिक लोकेशन के ऊपर कोई एक पेज इंसर्ट करना चाह रहे हैं तो वो पेज भी आप इंसर्ट कर सकते हैं, इसकी ऑप्शन अवेलेबल है। किसी एग्जिस्टिंग पेज को डिलीट करना चाह रहे हैं वो भी कर सकते हैं। इसके अलावा कवर पेजेस और themes भी आप अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं ऐड आ blank page. आप अपने डॉक्यूमेंट के अंदर किसी स्पेसिफिक लोकेशन पे एक blank page इंसर्ट करना चाह रहे हैं तो उसको कैसे करना है। यहाँ पे इसका ये मेथड लिखा हुआ है डिटेल के साथ, इसको हम वहाँ जाके अप्लाई करते हैं। ये देखिए ये हमारे पास डॉक्यूमेंट है और इस डॉक्यूमेंट के, अ, चार पेजेस हैं। मैं इसको, इसका व्यू कम कर रहा हूँ ताकि आपको ये नज़र आ जाए। इसमें पेज साइज़ हमने चूँकि लीगल सेट किया था इसलिए आपको ये तीन पेजेस पे आ रहा है। मैं ए फोर दोबारा कर रहा हूँ। ये चार पेजेस का हमारा डॉक्यूमेंट है, ये देखिएगा चार पेजेस पे आपको ये नज़र आ रहा है।
अब इसमें एक स्पेसिफिक लोकेशन के ऊपर हम पेज इंसर्ट करना चाह रहे हैं। कहाँ पे इंसर्ट करना चाह रहे हैं, फ़र्ज़ करें ये जो देखिएगा हेडिंग्स आ रही हैं पैराग्राफ नंबर वन, टू और पैराग्राफ नंबर थ्री ऑनवर्ड, यहाँ से ऑनवर्ड जो है ये सेकंड पेज है। सेकंड पेज की जगह पे फर्स्ट पेज पे भी कुछ डाटा आ रहा है, सेकंड, थर्ड और फोर्थ पेज पे भी डाटा आ रहा है, लेकिन हम चाहते हैं सेकंड पेज हमें ब्लैंक मिल जाए। सेकंड पेज हमें ब्लैंक मिल जाए, वहाँ पे एक blank page आ जाए और जो सेकंड पेज और उससे ऑनवर्ड पेजेस का डाटा वो आगे की तरफ मूव कर जाए। तो यहाँ पे हम एक blank page इंसर्ट करेंगे। किसी भी स्पेसिफिक लोकेशन पे blank page इंसर्ट करने के लिए आप उस पेज के ऊपर जो डाटा लिखा हुआ है उसकी स्टार्टिंग लाइन के शुरू में आ जाएंगे। उसकी जो स्टार्टिंग लाइन है, फर्स्ट लाइन, उसके स्टार्ट के अंदर कर्सर से क्लिक, क्लिक कर देंगे। ये देखिएगा मैंने यहाँ पे इसको क्लिक कर दिया, ये <coughs> इस वक्त मेरा कर्सर यहाँ पे। उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद इंसर्ट की ऑप्शन, ये जो इंसर्ट का टैब है उसमें हम आएंगे और इंसर्ट के टैब के अंदर देखिएगा पेजेस के नाम से ये ऑप्शन है, पेजेस के नाम से ये ग्रुप है और उसमें ये सेकंड ऑप्शन है blank page. इससे क्या होगा, डिस्क्रिप्शन आ रही है, add a blank page anywhere in your document. Anywhere से बोला जहां आपने क्लिक किया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करते हैं तो देखते हैं क्या होता है। क्लिक किया तो आपको ये देखिएगा blank page नज़र आ रहा है। इसको मैं जूम इसका कम कर रहा हूँ, आपको नज़र आएगा कि ये देखिएगा ऊपर भी डाटा है, ये फर्स्ट पेज का डाटा, और नीचे भी आपको ये डाटा नज़र आ रहा है और दरमियान में ये blank page इंसर्ट हो चुका हुआ है। अब यहाँ पे आप जो कुछ लिखना चाहें वो लिख सकते हैं। बेटा blank page इंसर्ट करने से असल में होता क्या है, ये बात आप याद रख लें। जब भी आप किसी स्पेसिफिक लोकेशन पे क्लिक करते हैं, ब्लैंक पूरा पेज अगर आपको चाहिए तो आप क्या करेंगे, उस पेज के जो फर्स्ट लाइन है उसके स्टार्ट में आके आ, ये blank page वाली ऑप्शन को क्लिक कर देंगे। उससे होगा क्या कि उस पेज का जो डेटा है उसको वर्ड ऑनवर्ड आगे की तरफ मूव कर देगा, नेक्स्ट पेज पे ले जाएगा और उस पूरे पेज को ब्लैंक कर देगा। प्रैक्टिकल में आपको बताऊं कि आमतौर पे ये लोग अगर ब्लैंक स्पेस उन्हें रिक्वायर्ड है, blank page रिक्वायर्ड है, तो वो क्या करते हैं, उस पेज की स्टार्टिंग लाइन में आके और उसके स्टार्ट में कर्सर प्लेस करके एंटर प्रेस करते रहते हैं, वो डाटा नीचे की तरफ मूव होता रहता है। तो ऐसा नहीं करना, blank page इंसर्ट करने की ऑप्शन हमारे पास यहाँ पे अवेलेबल है, इसको हम यूज़ करके इंसर्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो आप लिखना चाहें लिख सकते हैं इस पेज के ऊपर। <coughs> अब नेक्स्ट हमारी जो डिस्कशन है वो ये कि अगर आपने इस blank page को रिमूव करना है, आपके पास blank page आ गया लेकिन किसी वजह से आपने इसको रिमूव करना है, आपने यहाँ पे कुछ नहीं लिखना, तो रिमूव करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये भी उस हेडिंग से आगे डिस्कस किया हुआ है, मैं आपको पहले परफॉर्म कर देता हूँ। यहाँ पे ये देखिएगा, जहाँ पे हमने कर्सर को क्लिक करके फिर blank page वाली ऑप्शन पे क्लिक किया था, वहाँ पे देखते हैं कि क्या चीज़ अवेलेबल है। हम आएंगे सबसे पहले होम टैब के अंदर। जब आपने किसी blank page को रिमूव करना है तो होम टैब में आएंगे। <coughs> होम टैब के बाद राइट साइड पे ये पैराग्राफ का ग्रुप है, ये देखिएगा पैराग्राफ का ग्रुप, उसमें राइट अपर कॉर्नर पे आपको ये एक मार्क सा बना हुआ नज़र आ रहा है। इसे कहते हैं पैराग्राफ मार्कर, पैराग्राफ मार्क। इस पर क्लिक करने से, इस ऑप्शन पे क्लिक करने से कुछ माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर हिडन सिंबल्स होते हैं वो आपके सामने विजिबल हो जाते हैं। ये असल में हिडन सिंबल्स को, स्पेसिफिक मार्क्स को हाइड करने के लिए या शो करवाने के लिए इस्तेमाल होता है। बाय डिफ़ॉल्ट वो सारे सिंबल्स हिडन होते हैं। इस पर क्लिक करने से क्या होगा, वो सारे hidden symbols, hidden formatting marks वगैरह वो विजिबल हो जाएंगे। इसके ऊपर क्लिक करते हैं, नीचे लिखा हुआ आ रहा है कि ये शो हाइड करने के लिए क्या, आगे इसी की शेप बनी हुई है और ब्रैकेट में इसकी शॉर्टकट की भी लिखी हुई है कंट्रोल स्टेरिक। इसके ज़रिए से भी आप ये काम कर सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन इसकी अगर आप देखें तो लिखा है show paragraph marks and other hidden formatting symbols. इस पर क्लिक करने से पैराग्राफ मार्क्स भी आ जाएंगे। पैराग्राफ मार्क्स क्या होते हैं, जहाँ पे आपने टाइप करने के बाद एंटर प्रेस किया था वहाँ पे पैराग्राफ एंड हो रहा है और वहाँ पे ये वाला मार्क अपीयर हो जाएगा। वर्ड के अंदर जहाँ पे आप एंटर प्रेस करते हैं वहाँ पे वर्ड पैराग्राफ को ख़त्म कर देता है और नेक्स्ट पैराग्राफ को स्टार्ट कंसिडर कर लेता है। और जहाँ पे आप एंटर प्रेस करते हैं वहाँ पे ये मार्क लग जाता है, लेकिन ये आम तौर पे नज़र नहीं आ रहा होता। सिर्फ इस ऑप्शन पे क्लिक करने से ये जहाँ पे आपने एंटर प्रेस किया होगा वहाँ पे ये विजिबल हो जाएगा। इसके अलावा और भी कुछ हिडन फॉर्मेटिंग सिंबल्स हैं वो विजिबल हो जाएंगे इस ऑप्शन को क्लिक करने से। क्लिक किया तो आप देखिएगा जहाँ पे हमने blank page को इंसर्ट किया था, जहाँ पे क्लिक करके blank page वाली ऑप्शन को क्लिक किया था तो उससे ऑनवर्ड सारा डाटा अगले पेज की तरफ मूव कर गया था। वहीं उसी प्लेस पे आपको ये पेज ब्रेक लिखा हुआ नज़र आ रहा है। ये देखिएगा उस पेज के स्टार्ट में बिल्कुल ये पेज ब्रेक आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा है और आखिर में उसके ये मार्क भी बना हुआ है। और मैं अगर आपको डॉक्यूमेंट का सारा व्यू दिखाऊं तो जहाँ जहाँ आपने एंटर प्रेस किया होगा <coughs> देखिएगा वहाँ वहाँ आपको ये मार्क बना हुआ नज़र आ रहा है। पैराग्राफ वन उसमें आपको ये देखिएगा ये मार्क बना हुआ नज़र आ रहा है। उसके बाद ये पैरा टू, पैरा टू के एंड में हमने एंटर प्रेस किया था, वहाँ पे भी आपको मार्क बना हुआ नज़र आ रहा है। और पैरा वन की जो डिटेल्स हैं उसके भी आखिर में एंटर प्रेस किया था, वहाँ पे भी ये मार्क बना हुआ नज़र आ रहा है। इसे पैराग्राफ मार्क कहते हैं। जहाँ एंटर प्रेस करेंगे वहाँ ये मार्क लग जाएगा, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट नज़र नहीं आता। इस ऑप्शन को एक्टिव करने से ये मार्क नज़र आएगा। और उसके बाद एक और चीज़ अगर आप देखें तो जहाँ आपने स्पेस प्रेस किया, कोई वर्ड आपने टाइप किया, मिसाल के तौर पर आपने लिखा rise, उसके बाद स्पेस प्रेस करके अगला वर्ड आपने लिखा स्कूल, तो जहाँ आप स्पेस प्रेस करेंगे वहाँ आपको डॉट लगा हुआ नज़र आ जाएगा। ये देखिए पैरा और वन, इसके दरमियान में आपको डॉट लगा हुआ नज़र आ रहा है। ये देखिए स्क्रीन के ऊपर पैरा और वन के दरमियान चूंकि मैंने एक स्पेस प्रेस की हुई है इसलिए आपको डॉट लगा हुआ नज़र आ रहा है। ये भी एक हिडन सिंबल है। जहाँ आप स्पेस स्पेस प्रेस करेंगे वहाँ ये डॉट लग जाएगा, जहाँ एंटर प्रेस करेंगे वहाँ ये मार्क लग जाएगा। इससे जो है वर्ड फिर काउंटिंग कर लेता है, उसे पता चल जाता है कि आपके इस डॉक्यूमेंट में कितने वर्ड्स हैं, कितने पैराग्राफ्स हैं, और लाइंस वैसी उसे पता चल जाती हैं क्योंकि लाइंस जो है ना ऑटोमेटिकली डाटा नीचे की तरफ शिफ्ट हो रहा था और वो बैक एंड पे उसकी भी काउंटिंग वर्ड कर रहा होता है।
तो बेटा ये हिडन सिंबल्स हैं, ये विजिबल हो जाती हैं। इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद, इस ऑप्शन को क्लिक करने के बाद हिडन सिंबल्स आपके पास एक्टिव हो जाएंगी और जहां आपने न्यू पेज इंसर्ट किया होगा वहां देखिएगा पेज ब्रेक लिखा हुआ आपको नज़र आ रहा होगा। अब इस पेज ब्रेक वाली ऑप्शन को, यानी इस पूरे एरिया को आपने सिलेक्ट कर लेना है। स्टार्ट पे कर्सर रखिए ऐसे, <coughs> लास्ट की तरफ आप लेके जाएंगे तो ये पूरी लाइन ऐसे सेलेक्ट हो जाएगी। और सिलेक्ट करने के बाद जस्ट आप डिलीट की प्रेस कर दें कीबोर्ड के ऊपर। जैसे आप डिलीट की प्रेस करेंगे ये पेज ब्रेक यहाँ से ख़त्म हो जाएगी और इससे ऑनवर्ड जो डाटा नेक्स्ट पेज पे शिफ्ट हो चुका हुआ है वो वापस इस प्लेस पे आ जाएगा और ये blank page रिमूव हो जाएगा। ये blank page को रिमूव करने की ऑप्शन है। <clears throat> मैं इसको पेज ब्रेक जो लिखा हुआ नज़र आ रहा है सिलेक्ट कर लिया, अब डिलीट प्रेस कर रहा हूँ। डिलीट किया तो ये देखिएगा वो डिलीट हो गया और जो आगे वाला डाटा था जो कि नेक्स्ट पेजेस की तरफ शिफ्ट हो चुका हुआ था वो सारा डाटा वापस अपनी असल लोकेशन पे आ चुका हुआ है, blank page रिमूव हो गया और नंबर ऑफ पेजेस भी एक एक कम हो चुके हुए हैं। अब दोबारा इस पर क्लिक करने से अब यही सिंबल जो है वो हाइड हो जाएंगे। ये देखिएगा अब आपका डॉक्यूमेंट नॉर्मल वे में आपके सामने आ रहा है। अब नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन क्या डिस्कस हुई हुई है, एडिंग अ blank page, उसके बाद नेक्स्ट डिलीट अ पेज। ये भी मैंने आपके सामने अभी परफॉर्म भी कर दिया कि इसके लिए आप उस सिंबल को क्लिक करके पैराग्राफ मार्क्स वगैरह को शो करवाएंगे और जहां पेज ब्रेक लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा उसको आप फिर डिलीट कर देंगे। ये यहाँ पे नीचे परफॉर्म भी उसने कर दिया आपको। उसके बाद नेक्स्ट जो डिस्कशन है वो है to delete a non blank page. Next page पे जो डिस्कशन है पेज नंबर 243 के ऊपर टॉप में ही, कि आपने एक नॉन blank page को डिलीट करना है। ये तो हमने जो डिस्कस किया वो ये कि blank page इंसर्ट किया, फिर साथ उस पर भी हमने कुछ लिखा नहीं था। <coughs> बाज़ को तो ऐसा होता है कि आपको blank page इंसर्ट करना पड़ जाता है और आप उस पर लिखना भी कुछ नहीं चाहते। मिसाल के तौर पर एक साइड पे आपका चैप्टर स्टार्ट हो रहा है, आप आ, उसका नेक्स्ट जो पे उसका जो बैक साइड है उसको आप ब्लैंक छोड़ के नेक्स्ट पेज से आप उसकी कंटेंट्स जो है ना उस चैप्टर के स्टार्ट करना चाह रहे हैं, तो उसमें आपको blank page छोड़ना पड़ता है। आप इस ऑप्शन को यूज़ करके blank page इंसर्ट कर सकते हैं। बाद में आप ये डिसाइड करते हैं नहीं blank page नहीं छोड़ना, लेफ्ट साइड पे जो है वो डॉक्यूमेंट का टाइटल आ जाए, चैप्टर का टाइटल आ जाए और उसकी बैक साइड पे चैप्टर स्टार्ट हो जाए, तो फिर आप blank page को रिमूव भी कर सकते हैं इस ऑप्शन को यूज़ करके। लेकिन अगर आपने नॉन blank page को रिमूव करना है, नॉन blank page का मतलब क्या, ऐसा पेज जिस पे आपने कुछ लिखा हुआ है, डाटा अवेलेबल है, तो आपने उस पेज को वहाँ से रिमूव करना है। मिसाल के तौर पर चार अगर पेजेस हैं तो पेज नंबर टू रिमूव करना है। आप चाहते हैं फर्स्ट पेज पे जो लिखा हुआ है एज it is रहे, थ्री और फोर्थ पे जो लिखा हुआ है वो भी एज it is रहे, लेकिन सेकंड पेज का जो डाटा हमें नहीं रिक्वायर्ड, हम पूरे पेज को यहाँ से रिमूव करना चाह रहे हैं। तो बेटा ये याद रखें कि किसी भी पेज को को डिलीट करने के लिए जिस पे कुछ लिखा हुआ है, आपको असल में उसके डाटे को डिलीट करना पड़ेगा। जैसे हम उसके ऊपर लिखे हुए डाटे को डिलीट कर देंगे, ऑटोमेटिकली आगे वाला जो डाटा है वो पीछे की तरफ मूव कर जाएगा और overall total number of pages कम हो जाएंगे।
अब इसमें जो ऑप्शन लिखी हुई है वो एक ऑप्शन है कि आपने क्या करना है, जिस पेज को रिमूव करना है उसका डाटा स्टार्ट से लेके एंड तक आप सिलेक्ट कर लेंगे। और आमतौर पे जो सिलेक्शन होती है वो माउस के ज़रिए से होती है। फर्स्ट लाइन के स्टार्ट पे माउस के ज़रिए से क्लिक करें और डाउनवर्ड ड्रैग करके लास्ट लाइन के लास्ट तक उसको लें, पूरा पेज उसके ऊपर जो डाटा है वो सिलेक्ट हो जाएगा, फिर डिलीट की प्रेस कर दें। तो इससे क्या होगा, वो पेज उसके ऊपर जो डाटा है वो डिलीट होगा, नेक्स्ट पेजेस के डाटा पीछे मूव हो जाएगा और टोटल नंबर ऑफ पेजेस भी कम हो जाएंगे। इसी का एक ऑल्टरनेटिव भी है। आमतौर पे तो प्रैक्टिकली ऐसा ही किया जाता है, मैनुअली ड्रैगिंग करके जो है सिलेक्शन की जाती है पूरे पेज के डाटे की, लेकिन पेज के ऊपर जो डाटा है उसको सिलेक्ट करने की एक टेक्निक आपकी बुक में यहाँ पे मेंशन है जो आपके सामने आपको नज़र आ रही है। <coughs> आपने क्या करना है, click anywhere in the page, जिस पेज को डिलीट करना है उसके ऊपर कहीं भी क्लिक कर लें। उसके बाद आप क्या करेंगे, फाइंड का ड्रॉप डाउन है, होम टैब के अंदर आप आएंगे और उसमें एडिटिंग का ग्रुप और उसके अंदर फाइंड का एक ड्रॉप डाउन है, उसके अंदर गो टू की ऑप्शन है। गो टू की ऑप्शन में आके फिर आपने ये चीज़ वहाँ पे लिखनी है और फिर उसके बाद आपने गो टू पे क्लिक कर देना है। इसको मैं परफॉर्म करता हूँ, फिर ये आपके सामने ज़्यादा क्लियर होगा। ये जो प्रोसीजर उसने लिखा हुआ है ना बेटा, ये पेज को डिलीट करने का नहीं है, पेज के ऊपर जो डाटा है उसको सिलेक्ट करने का एक ऑल्टरनेटिव वे बताया हुआ है। ऑल्दो कि मैंने जैसे बताया कि माउस के ज़रिए से ये सिलेक्शन की जाती है, लेकिन एक ऑल्टरनेटिव भी उसने बताया हुआ है यहाँ पे, उसको भी परफॉर्म कर लेते हैं हम। <coughs> ये देखिएगा, ये पेज नंबर वन है हमारे पास, पैराग्राफ नंबर वन टू चल रहा है और उसके बाद ये सेकंड पेज है। सेकंड पेज का जो डाटा है हम सारे का सारा रिमूव करना चाह रहे हैं, इस पेज को यानी रिमूव करना चाह रहे हैं, तो इस पर कहीं भी आप क्लिक कर लें और उसके बाद उसने आपको बताया था कि आपने होम टैब के अंदर आना है। होम टैब के राइट साइड पे आते हैं, एडिटिंग का ग्रुप ये वाला, और उसमें जो फाइंड का ड्रॉप डाउन है ये वाला, इस पर क्लिक किया और ये गो टू की, गो टू की ऑप्शन आपके सामने आ गई है। इस पर क्लिक करेंगे, हमारे सामने ये go to find and replace window open है और उसमें गो टू का टैब एक्टिव है। यहाँ पे हमने मेंशन करना है वो बैक स्लैश और पेज, बैक स्लैश हम टाइप करेंगे यहाँ पे और उसके बाद लिखेंगे page, back slash and page मैंने यहाँ पे लिख दिया, ये देखिएगा। <coughs> उसके बाद गो टू पे क्लिक करेंगे। अब ये चीज़ यहाँ पे टाइप करके गो टू पे क्लिक करने से क्या होगा, आपने जिस पेज पे क्लिक किया हुआ है उस पेज का सारा डाटा स्टार्ट से एंड की तरफ वो सारा सिलेक्ट हो जाएगा, यानी ये सिलेक्शन की एक टेक्निक है। क्लिक किया और बैकएंड पे अगर आप आके देखें तो बैकएंड पे सिलेक्शन वाला काम हो चुका है। देखिएगा आपको बैकएंड पे नज़र आ रहा है कि सारा डाटा करंट पेज का सिलेक्ट हो चुका है। अब आप क्या करें, इस डायलॉग बॉक्स को क्लोज़ कर दें, इस विंडो को क्लोज़ किया और डाटा सिलेक्टेड है, अब आप डिलीट की प्रेस कर दें। तो मैंने जैसे कि पहले बताया, पेज को रिमूव करना असल में डाटा को रिमूव करना है, वो आप मैनुअल सिलेक्शन करके भी कर सकते हैं और इस प्रोसीजर को यूज़ करके भी आप पेज का सारा डाटा सिलेक्ट कर सकते हैं। इससे सिर्फ करंट पेज का डाटा सिलेक्ट होगा। अब जैसे ही डिलीट की प्रेस करेंगे ये सारा डाटा डिलीट हो जाएगा और नेक्स्ट वाला जो डाटा है वो पीछे की तरफ मूव कर जाएगा।
तो बेटा ये डिस्कशन है <coughs> पेज को डिलीट करने की। उसके बाद दोबारा से आते हैं इसी बुक में। ये उसने सारा परफॉर्म करके आपको दिखा दिया और बता दिया कि इस तरीके से ये सिलेक्शन हो जाएगी डाटे की और आपका डाटा रिमूव हो जाएगा और नेक्स्ट जो डाटा वो पीछे की तरफ मूव कर जाएगा। Next option, add a cover page. आपने अपने डॉक्यूमेंट में अगर कोई cover page लगाना है, टाइटल पेज यानी जो कि एक फर्स्ट पेज होता है आपके डॉक्यूमेंट का, तो आप खुद भी डिज़ाइन कर सकते हैं उसे, और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर पहले से डिज़ाइंड कवर पेजेस भी अवेलेबल हैं, वो भी आप यूज़ करके वहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। एक बात ये याद रखें कि cover page जो है वो आपका स्टार्टिंग पेज बनेगा। आपके डॉक्यूमेंट में अगर चार पेजेस हैं तो आपका डाटा स्टार्ट से ही, फर्स्ट पेज से स्टार्ट हो गया, आगे की तरफ जा रहा है। Cover page ऐड करने से फर्स्ट पेज के ऊपर कवर आ जाएगा और डाटा फिर ऑनवर्ड आगे की तरफ मूव हो जाएगा। तो ये cover page कैसे ऐड करनी है ये देखिएगा, इंसर्ट टैब, इंसर्ट टैब के अंदर पेजेस का ग्रुप और उसमें cover page की ऑप्शन अवेलेबल है। इसको देखते हैं, यहाँ पे नीचे इमेज के जरिए से उसने एक्सप्लेन किया है। हम यहाँ पे आके इसको परफॉर्म करते हैं। इंसर्ट का टैब और उसमें लेफ्ट साइड पे देखें ये फर्स्ट ऑप्शन पेजेस का ग्रुप और उसमें ये फर्स्ट ऑप्शन कवर पेजेस की है। आ, इसके ऊपर क्लिक करने से आपके सामने कवर पेजेस की एक गैलरी ओपन हो जाएगी, उसमें डिफरेंट स्टाइल के कवर पेजेस अवेलेबल हैं। ये देखिएगा, इसमें फर्स्ट जो cover page है इसका नाम है ऑस्टिन, ये नीचे लिखा हुआ है। सेकंड जो cover page है उसका नाम बैंडेड है, फिर फेसेट है और ऑनवर्ड, ये नीचे इनके नाम भी लिखे हुए हैं। बाज़ को आप नाम से मुतल्लिक भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं। आपसे पूछेगा मिसाल के तौर पर कि बैंडेड के नाम से कवर पेजेस वर्ड के अंदर अवेलेबल है या नहीं है, या आपसे पूछेगा बताएं किस नाम से cover page आ, cover page की गैलरी में अवेलेबल है। नीचे चार ऑप्शन होंगी, एक ऑप्शन इसमें से होगी, बाकी तीन इरेलीवेंट होगी। इस तरह से क्वेश्चन बन सकता है। तो ये इसमें हम किसी भी cover page पे क्लिक कर दें, मिसाल के तौर पर आके मैंने ये एरो जो स्क्रॉल बार है इसको यूज़ करके आप डाउनलोड आके देख सकते हैं, और भी कवर पेजेस अवेलेबल हैं। और नीचे देखिएगा more cover pages from office dot com. अगर आप इंटरनेट से कनेक्टेड हैं तो इस ऑप्शन के ज़रिए से आप online जो कवर पेजेस इसके अलावा भी पड़े हुए हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से मैं आ, cover page अप्लाई करता हूँ। ये फर्स्ट cover page ही अप्लाई कर लेते हैं ऑस्टिन के नाम से। आप देखें आपके डॉक्यूमेंट का लुक जो है अब कैसा हो चुका है, इसको भी यहाँ पे हम परफॉर्म करते हैं। ये देखें मैं जूम कम कर रहा हूँ। फर्स्ट पेज जो है वो उस पर cover page अप्लाई हो चुका हुआ है और उसके बाद नेक्स्ट पेजेस पे आपका डाटा शिफ्ट हो गया हुआ है। ये देखिएगा डाटा जो है वो नेक्स्ट पेजेस पे जा चुका हुआ है।
अब ये जो cover page है इसको आप अपनी मर्ज़ी से अमेंड भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि इसके ऊपर जो लिखा हुआ टेक्स्ट है या इमेज है वो फिक्स है, इसको आप, अ, चेंज कर सकते हैं। इसमें जो अमेंडमेंट्स आप करना चाहें वो आप आसानी से परफॉर्म कर सकते हैं। ये देखिएगा, इसमें जो टेक्स्ट लिखी हुई है उसे हम रिमूव भी कर सकते हैं, चेंज भी कर सकते हैं। इसमें कोई और इमेज ऐड करना है आपने वो भी कर सकते हैं। इसकी कलर फॉर्मेटिंग सारी चीज़ें आप चेंज कर सकते हैं यहाँ से आके। अब इसको अप्लाई करने के बाद, इसको अप्लाई करने के बाद आप इसको, अ, अगर चेंज करना चाहें, आपको फ़र्ज़ करें ये अट्रैक्टिव नहीं लग रहा, अप्लाई करने के बाद आपने देखा तो आप चेंज भी कर सकते हैं। चेंज करने के लिए जस्ट आप किसी और cover page पे जाके क्लिक कर दें, ऑटोमेटिकली ये रिप्लेस हो जाएगा। आपको यानी पहले इसे डिलीट करने की ज़रूरत नहीं है। वापस आते हैं उसी cover page वाली ऑप्शन पे, इस ऑप्शन पे क्लिक किया। अब मैं सेकंड एक और cover page पे, अ, क्लिक कर देता हूँ। ये देखिएगा, अब ये वाला cover page आपके सामने आ चुका है, ये अप्लाई हो गया हुआ है। ये देखिएगा, इस तरीके से आप आसानी से cover page, अ, ऐड कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट के अंदर। और अगर आप बिल्कुल रिमूव ही करना चाह रहे हैं cover page को तो उसकी ऑप्शन भी अवेलेबल है। Cover page वाले मेन्यू में आते हैं, आ, ये बिल्कुल, अ, सेकंड लास्ट ऑप्शन देखिएगा, रिमूव करंट cover page. इससे क्या होगा, cover page रिमूव हो जाएगा, डॉक्यूमेंट नॉर्मल कंडीशन में आपके सामने आ जाएगा। ये ऑप्शन अवेलेबल है यहाँ पे। इसको हम अप्लाइड ही रहने देते हैं। ये मैंने अप्लाई कर दिया एक और cover page, ये आपके सामने आ गया ऐसे। उसके बाद आते हैं बुक में, नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं क्या डिस्कस हुआ। ऐड अ cover page, उसके बाद further delete a cover page discuss हो गया हमारा। Themes पेज नंबर 246 के ऊपर बेटा ये, अ, टॉपिक आपका डिस्कस्ड है themes का। Themes के मुतालिक याद रखें कि ये क्या होते हैं। ऑल्दो कि आप इसे themes वगैरह को यूज़ करते रहते हैं, अपने, अ, लैपटॉप में भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं, डिफरेंट, अ, एप्लीकेशन में, वर्ड में भी, एक्सेल में भी, पावर पॉइंट में भी, मोबाइल में भी आप इसे यूज़ करते हैं। थीम चेंज करने से आपको पता है कि, अ, बैक एंड की जो पिक्चर है वो, अ, रिमूव, अ, चेंज हो जाती है और फ़ॉन्ट्स वगैरह चेंज हो जाते हैं, कलर स्टाइल्स वगैरह चेंज हो जाते हैं। तो ये थीम के अंदर ये सारी चीज़ें बिल्ट ऑन होती हैं। जब आप कोई एक थीम अप्लाई करते हैं तो वो डिफरेंट दो तीन चीज़ों को, चार तरह की चीज़ों को, स्टाइल्स को चेंज कर देते हैं। अब वर्ड के अंदर अगर आप डॉ-, अ, थीम अप्लाई करें तो उस थीम से क्या-क्या चीज़ें इफेक्ट होंगी वो देख लेते हैं। थीम की डेफिनेशन लिखी हुई है, a document theme is a suite of pre set formats incorporating a set of theme colours. ये देखिएगा, अब थीम के अंदर, थीम असल में क्या होता है, प्री सेट फॉर्मेट्स होते हैं। जब आप एक थीम अप्लाई करते हैं तो उसमें पहले से जो सेटिंग्स हुई हैं फॉर्मेट्स की, कलर्स की, वो सारी चीज़ें अप्लाई हो जाती हैं। और जब आप दूसरा थीम सेलेक्ट करते हैं फिर वो उसके अंदर जो सारी सेटिंग्स हुई हैं कलर्स वगैरह की, फ़ॉन्ट्स की, अ, अ, ये सारी चीज़ें अप्लाई हो जाती हैं। अब एक थीम के अंदर क्या-क्या चीज़ें अवेलेबल होती हैं। थीम जो है वो क्या है, a set of theme colours, fonts और उसके बाद इफ़ेक्ट्स।
इफेक्ट्स की डेफिनेशन आगे उसने लिखी हुई है such as lines and fill effects, इसको अभी देख लेते हैं। तो ये बात याद रखें, थीम जो है वो तीन चीज़ों का मजमुआ है, तीन चीज़ें इसके अंदर होती हैं, colours, number one colours, fonts, फिर उसके बाद थर्ड वन इफेक्ट्स। यानी जब आप थीम चेंज करेंगे तो ये तीन चीज़ें जो हैं आपके डॉक्यूमेंट के को इफेक्ट करेंगी, तीन चीज़ें चेंज होंगी आपके डॉक्यूमेंट में। You can craft the look and feel of your document into a professional look by applying a document theme as follows. आप अपने डॉक्यूमेंट को प्रोफेशनल लुकिंग बना सकते हैं। जब आप थीम अप्लाई करते हैं तो उसके अंदर एक सिमेट्री होती है, उसके कलर, उसके फ़ॉन्ट्स और उसके अंदर जो इफेक्ट्स वगैरह हैं, ये सारी चीज़ें आपस में मैच कर रही होती हैं, तो एक प्रोफेशनल लुकिंग बन जाता है। आप आसानी से अपने डॉक्यूमेंट को एक अच्छा डिज़ाइन असाइन कर सकते हैं। <coughs> ये देखिएगा डिज़ाइन टैब के अंदर, डिज़ाइन टैब के अंदर आके आप क्या करेंगे, नीचे गैलरी है, उस गैलरी में से आप कोई भी थीम सेलेक्ट कर सकते हैं। इसको हम अप्लाई करते हैं। यहाँ पे आगे हम डॉक्यूमेंट में, और उसके बाद ये डिज़ाइन का टैब, डिज़ाइन के टैब पे क्लिक किया और ये देखिएगा डॉक्यूमेंट फॉर्मेटिंग की एक हेडिंग यानी ग्रुप है, उसमें राइट साइड पे आए इसको, तो यहाँ पे ये आपके पास सारे के सारे जो यहाँ नज़र आ रहे हैं ये सारे themes हैं, बिल्ट इन themes हैं। और ये एरो इस पर क्लिक किया, ये देखिएगा यहाँ पे इसकी description, quickly change the look of your document by picking a new style set, इस पर क्लिक करते हैं, ये डिफरेंट ऑप्शन अवेलेबल हैं, इनमें से आप कोई भी अप्लाई कर सकते हैं। सॉरी, इस बात को ज़रा देखिएगा, themes यहाँ भी है, लेफ्ट साइड पे एक ऑप्शन नज़र आ रही है, ये असल में और चीज़ है, यहाँ पे आते हैं themes, क्लिक किया themes के ऊपर तो आप देखिएगा themes की गैलरी आपके सामने ओपन हो चुकी हुई है। <coughs> इसमें फर्स्ट जो थीम है that is office theme, और आम तौर पे वर्ड है, पावर पॉइंट है या एक्सेल है, उसमें ऑफिस थीम ही अप्लाइड होता है सारे डॉक्यूमेंट के ऊपर, सारी फाइल के ऊपर। ये भी ये बात आपने याद रखनी है, बाज़ औक़ात क्वेश्चन इस हवाले से भी पूछ सकता है कि बाय डिफ़ॉल्ट वर्ड के अंदर कौन सा थीम अप्लाइड होता है। नीचे चार ऑप्शन होगी, उसमें से एक ऑफिस थीम की होगी, बाकी दूसरी होंगी। तो by default office theme applied होता है। इसके अलावा नेक्स्ट है फेसेट है, गैलरी, इंटेग्रल और ऑनवर्ड, ये सारी चीज़ें यहाँ पे डिफरेंट themes अवेलेबल हैं। और उसमें बॉटम पे आके देखिएगा यहाँ तक ये डिफरेंट themes अवेलेबल हैं। इनमें से किसी के ऊपर भी आप क्लिक करके उसे अप्लाई कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट की जो लुक है वो अकॉर्डिंगली चेंज हो जाएगी। ये देखिएगा इसके ऊपर फेसेट के ऊपर मैंने क्लिक किया तो राइट साइड पे अगर आप देखें तो डॉक्यूमेंट के ऊपर वो थीम अप्लाई हो चुका हुआ है। इसमें कलर्स कॉम्बिनेशन भी है और ये फ़ॉन्ट स्टाइल, ये देखिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी लिखा हुआ है, पहले किसी और फ़ॉन्ट में था, अब उसका फ़ॉन्ट इस थीम के अकॉर्डिंगली चेंज हो चुका हुआ है। इस तरीके से आप themes अप्लाई कर सकते हैं। और राइट साइड पे इस गैलरी को हम डिस्कस कर रहे थे, इस गैलरी में भी कुछ चीज़ें अवेलेबल हैं, इनको भी आप अप्लाई कर सकते हैं, देखिएगा ये। और फर्दर राइट साइड पे आते हैं, थीम के अंदर आप क्या क्या चीज़ें अप्लाई कर सकते हैं, इसमें हमने डिस्कस किया, बुक के अंदर लिखा हुआ है कलर्स। जब आप किसी थीम को अप्लाई करते हैं तो उसमें आपके डॉक्यूमेंट के ऊपर कलर्स भी चेंज हो जाते हैं और उसमें फ़ॉन्ट भी उसके चेंज हो जाते हैं। और तीसरी चीज़ जो है वो इफ़ेक्ट्स। इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं, जब आप कोई शेप्स वगैरह, कोई इमेजेस वगैरह अपने डॉक्यूमेंट में इंसर्ट करते हैं तो उसके शेड्स और उसकी आउटलाइन वगैरह, उसको इफेक्ट्स कहते हैं, वो भी चेंज होते हैं थीम के अंदर। तो अभी मैंने जो थीम अप्लाई किया उसके अंदर देखते हैं आ, क्या क्या कलर्स अवेलेबल थे। <clears throat> ये देखिएगा, इसमें हम आते हैं, अगर आपने किसी स्पेसिफिक थीम को अप्लाई किया, उसके उसने कलर्स भी इफेक्ट कर दिए, फ़ॉन्ट भी इफेक्ट कर दिया और इफेक्ट्स को भी उसने चेंज कर दिया, जो इमेजेस वगैरह लगे हुए उसके इफेक्ट्स को। आप चाहते हैं कि नहीं इसका जो कलर कम्बिनेशन है ये मुझे पसंद नहीं आया, कलर कम्बिनेशन सिर्फ चेंज हो जाए, लेकिन जो फ़ॉन्ट कलर है और इफेक्ट्स का जो इफेक्ट नज़र आ रहा है वो बिल्कुल ठीक है। तो आप यहाँ पे आए कलर्स में, ये देखिएगा आगे तीनों चीज़ें अमेंड करने के लिए आपके पास ये मेन्यूज़ अवेलेबल हैं। किसी भी थीम के अंदर तीनों में से कोई भी आपने चीज़ चेंज करनी है वो आप यहाँ से कर सकते हैं। कलर्स में आए, नीचे लिखा हुआ आ रहा है कि अभी करंटली आपने फेसेट का थीम अप्लाई किया हुआ है। क्लिक किया तो यहाँ पे आते हैं बॉटम पे, ये डिफरेंट आपके पास कलर कम्बिनेशन अवेलेबल हैं, इनमें से आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। देखिएगा यहाँ पे आके मैं इसको अप्लाई कर रहा हूँ, मिसाल के तौर पर ये वाला येलो वाला, ये येलो नाम है <clears throat> कलर कम्बिनेशन का, इस पर क्लिक किया तो आप देखिएगा अब कलर कम्बिनेशन चेंज हो चुका हुआ है। ये देखिएगा <clears throat> और फ़ॉन्ट भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट पे आप कोई और स्टाइल का फ़ॉन्ट लगाना चाह रहे हैं, इफेक्ट्स आप चेंज करना चाह रहे हैं, ये डिफरेंट इफेक्ट्स की ऑप्शन अवेलेबल हैं। तो बेटा आपने बस इतना याद रखना है कि थीम जो है उसको अप्लाई करने से तीन चीज़ें डॉक्यूमेंट के अंदर इफेक्ट होती हैं, कलर्स, फॉन्ट्स और इफेक्ट्स, <clears throat> और आप उन्हें इंडिपेंडेंटली भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ से आके मैं दोबारा से ऑफिस थीम ही अप्लाई कर रहा हूँ। अब नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं कि आपकी बुक में नेक्स्ट टॉपिक कौन सा है। Themes की डिस्कशन होगी, यहाँ तक Themes की डिस्कशन है। उसके बाद नेक्स्ट है पेज नंबर्स, हेडर्स, फुटर्स, ये इंशाल्लाह हम नेक्स्ट इसको डिस्कस करेंगे। अभी तक हमने बेटा जो परफॉर्म किया प्रिंट प्रिंट सेटिंग्स को हमने डिटेल के साथ डिस्कस किया। उसके बाद हमने डॉक्यूमेंट के अंदर आपने कैसे blank page इंसर्ट करना है, फिर उसे डिलीट कैसे करना है, या किसी पेज के ऊपर डाटा लिखा हो उसे कैसे रिमूव करना है, ये सारी चीज़ें हमने डिटेल के साथ डिस्कस कर ली। Themes वगैरह को कैसे आपने चेंज करना है, तो इसको आप अच्छे तरीके से परफॉर्म करें। परफॉर्म करने के साथ साथ आपने हर ऑप्शन के मुतालिक बेटा तीन चीज़ें याद रखनी है। ये बात आप याद रखें, चाहे आप वर्ड कर रहे हैं, चाहे एक्सेल कर रहे हैं, चाहे आप पावर पॉइंट करेंगे इंशाल्लाह आगे, तो उसमें अपने तीन चीज़ें मेनली हर ऑप्शन के मुतालिक याद रखनी है। कोई भी ऑप्शन है, मिसाल के तौर पर थीम वाली ऑप्शन है, इस पर क्लिक करने से, इसको यूज़ करने से क्या होता है, इस ऑप्शन का ऑब्जेक्टिव क्या है। नंबर वन, आपने उसका फंक्शन याद रखना है। सेकेंड थिंग, उसको उसकी आपने लोकेशन याद रखनी है कि ये ऑप्शन कौन से टैब में, कौन से ग्रुप में अवेलेबल है। तीसरी बात, उससे रेलिवेंट अगर कोई शॉर्टकट की अवेलेबल है तो वो आपने याद रखनी है। तो ये तीन बातें अगर आप याद रखेंगे तो इंशाल्लाह इसी ए, इन एरिया से रेलिवेंट अगर कोई क्वेश्चन होंगे तो आप आसानी से उन्हें टैकल कर सकते हैं।
जज़ाकल्लाह, बेस्ट ऑफ लक।